हेलो दोस्तों, अंकुश here. Nifty और बैंक निफ्टी का स्ट्रक्चर हम लोग आज डिस्कस करेंगे और देखेंगे क्या क्या इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं आपके नेक्स्ट वीक और वीकली और डेली चार्ट में मार्केट ने क्या बेसिकली प्राइस एक्शन हमको देखने मिल रहा है और एक स्टॉक के बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो हो सकता है वीडियो थोड़ा लेंदी हो, लास्ट तक देखें, डेफिनेटली आपको कुछ ना कुछ एडवांटेज ज़रूर मिलेगा आपके ट्रेडिंग सेटअप में। सो, आइए स्टार्ट करते हैं निफ्टी से। तो ये सिंपल सा मेरा निफ्टी का एक वीकली चार्ट है। अगर मैं वीकली चार्ट में अगर देखता हूँ तो यहाँ पे हमने लास्ट वीक डिस्कस किया था कि ओवरऑल मार्केट एक kind of up trend and sideways में था और यहाँ पे लास्ट वीक मार्केट ने एक इनडिसीजन या डोजी कैंडल फॉर्म किया था, राइट। और उसके बाद फिर हमने देखा था मंडे से लेके टिल थर्सडे एक्सपायरी जो वीक था हमारा मंथली एक्सपायरी, वहाँ तक मार्केट ने एक अच्छा सेल ऑफ किया था और उसके बाद थोड़ी सी बाइंग हमको फ्राइडे को देखने मिली थी, राइट। सो यहाँ पे अगर आप देखेंगे सिंपल सा, तो ये स्ट्रक्चर में मार्केट ने एक बेरिश फॉर्मेशन दिया है, जिसको आप देख सकते हैं कि हो सकता है माइट बी चांसेस कि मार्केट यहाँ से टर्न होके हमको नेक्स्ट कुछ हफ्तों में बिकवाली दिख सकती है, राइट। सो यहाँ पे हमको देखना पड़ेगा कि कौन से इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं हमारे पास निफ्टी में अगर एक्चुअल में अगर सेल ऑफ आता है तो। सो, जैसे कि आप जानते हैं कि अगर एक्चुअल में यहाँ से सेल ऑफ होना है तो मार्केट को विथ ह्यूज वॉल्यूम ये लो को ब्रेक करना पड़ेगा। तो आप सीधा सीधा अभी का जो रिसेंट लो है लास्ट वीक का, वो आपका एक इंपॉर्टेंट लेवल है मार्केट का की डिसाइड करने के लिए कि मार्केट का ट्रेंड वीकली चार्ट पे क्या होने वाला है, राइट। सो जैसे कि आप देखेंगे कि एक हमारा यहाँ पे इस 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 एरिया में एक हमारा डिमांड जोन भी अवेलेबल है, तो डेफिनेटली बुलिश बेरिश व्यू है, बट हाँ आपको विथ कंफर्मेशन ट्रेड करना है। बहुत सारे बायर्स यहाँ पे हो सकता है एक्टिवेट हो जो मार्केट को अगेन हाइस की तरफ ले जाने की कोशिश करेंगे, राइट। सो वीकली में आप देख सकते हैं multiple moving averages and one demand zone का एक आपका मेजर सपोर्ट है हमारे पास। अगर हम यही डेली चार्ट में आते हैं तो डेली चार्ट में भी सेम हमने जो डिमांड जोन ड्रॉ किया था वो काफ़ी अच्छे से एक्ट कर रहा है। और आप अगर यहाँ पे देखें थ्री कैंडल पैटर्न में अगर आप देखें तो यहाँ पे मार्केट क्लोज हुआ, right. Next day market gap down open होके एक काफ़ी अच्छी सेल सेल ऑफ आया, ठीक है। सेल ऑफ होने के बाद next day market price previous day price range में ओपन होता है और प्रीवियस डे हाई के आसपास क्लोज करता है। तो जैसे कि मैंने पुराने अपने वीडियोस में भी शेयर किया था कि जो कैंडल है ये आपका एक तरीके से डबल कैंडल पैटर्न में एक बुलिश कैंडल पैटर्न है आपका। और आ, हमने उस वीडियो में भी डिस्कस किया है कि अगर आपका कोई भी मेजर बुलिश कैंडल अगर आपका डिमांड जोन के आसपास बनता है, जहाँ पे आपको लग रहा है कि बुल्स एक्टिवेट होने के लिए वेट कर रहे थे, बहुत सारे अनसेटिस्फाइड बायर्स हैं और उसमें अगर आपकी कोई बुलिश कैंडल बनती है तो डेफिनेटली हमारे लिए एक पुल बैक हो सकता है डेफिनेटली। सो अगेन जो हमारा प्रीवियस ये थर्सडे का आपका लो था वो हमारा एक इंपॉर्टेंट लेवल है और उन लेवल्स को ध्यान में रखते हुए आप एक एक्सपेक्ट कर सकते हैं मार्केट में पुल बैक में, राइट। तो फिर बात आती कि अगर हाँ मार्केट में अगर पुल बैक आएगा तो कहाँ पे फिर सेलर्स एक्टिवेट हो सकते हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि कंटिन्यू मार्केट में एक डाउन साइड रहा था, ठीक है, और एक्चुअल में जो मेजर सेलिंग हमारी स्टार्ट हुई थी वो इस लेवल में हुई थी 11,600 के लेवल्स में, राइट। तो अगेन ये जो हमारा लेवल है वो रिसेंटली हमारे लिए हो जाएगा सिंपल सा सप्लाई जोन, राइट। तो हमारा डिमांड जोन से मार्केट बाउंस बैक करके आप सिंपल सा स्टॉप लॉस ट्रेल भी कर सकते हैं स्मॉल मूविंग एवरेज के हिसाब से। बट हाँ डेफिनेटली इवन मैंने लास्ट फ्राइडे को भी ट्वीट किया था जिसमें मारुति, हीरो मोटर, निफ्टी और बैंक निफ्टी मेरे को थोड़ा सा बुलिश व्यू लग रहा था just because of simple Friday price action, right. So ये बात हो गई हमारी निफ्टी की। अगेन हम आते हैं अपने बैंक निफ्टी में। तो बैंक निफ्टी में हमने लास्ट टाइम वीकली में पहले हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। तो लास्ट टाइम हमने देखा था कि अगर एक्चुअल में मार्केट जो लास्ट वीक था वो इस इस लेवल के आसपास का था, ठीक है। तो हमने डिस्कस किया था कि ये लेवल ब्रेक करना मार्केट को काफ़ी इंपॉर्टेंट है और मार्केट ने ये लेवल को ब्रेक तो किया बट उस लेवल के नीचे मार्केट ने क्लोज नहीं कर पाया, उस लेवल से एक बाउंस बैक आया जो हमने थर्सडे को देखा था, सॉरी फ्राइडे को देखा था, राइट। सो अगेन ये जो लेवल का जो लो है वो हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल होने वाला है, जो की एरिया जो मार्केट का ट्रेंड डिसाइड करेगा। अगर इस लेवल के नीचे मार्केट जाता है तो डेफिनेटली मार्केट हम देख सकते हैं कि अगेन एक बेरिश ट्रेंड में चला जाएगा और, और लोअर्स हम देख सकते हैं आने वाले हफ्तों में, right. And again if you come back to this daily zone, तो अगेन आप यहाँ पे देखेंगे कुछ इस जिस तरीके का हमारा फॉर्मेशन निफ्टी में हुआ था डेली चार्ट में, वैसा ही कुछ फॉर्मेशन हमारा बैंक निफ्टी में भी हुआ है और जहाँ पे एक मेरा काफ़ी अच्छा मेजर डिमांड जोन मेरा एग्जिस्ट था, राइट। तो डिमांड जोन और सप्लाई जोन और डिमांड एरिया एक ऐसा एरिया है जहाँ पे बहुत सारे सिंपल सा अनसेटिस्फाइड बायर्स अवेलेबल हैं। कैसे अनसेटिस्फाइड बायर्स है मैं आपको थोड़ा सा बताऊंगा। मार्केट में एक आपकी यहाँ पे आई, देखेंगे आप एक रैली आई, ठीक है, मार्केट ने एक हाई क्रिएट किया, फिर वहाँ से मार्केट में एक थोड़ा सा सेल ऑफ आया, ठीक है। सेल ऑफ आने के बाद मार्केट में एक रैली, पूरा मार्केट ने अप रैली बनाया। मतलब यहाँ पे बहुत सारे ऐसे बायर्स थे जो अनसेटिस्फाइड थे, जो just because of all of, all of sudden जो प्राइस बाउंस बैक कर गए इस लेवल्स में, तो वो उन्होंने खरीद, खरीद नहीं कर पाए। आ, वो बहुत सारे अनसेटिस्फाइड जो हम बोलते हैं बायर्स हैं। तो हमेशा जो बड़े प्लेयर्स हैं वो हमेशा कहीं टॉप में बाई नहीं करेंगे या हाई पे बाई नहीं करेंगे। उनको अगर, अ, स्टॉक्स बाई करना है तो डेफिनेटली वो एक डाउन ट्रेंड में बाई करेंगे, जो सिंपल सी फिलॉसफी है होलसेलर और रिटेलर्स की। तो होलसेलर जो है वो हमेशा, अ, लोएस्ट प्राइस में ही बाई करके अप, अप प्राइस में, अ, उसको सेल करेंगे, राइट। सो अगर नेक्स्ट वीक डेली चार्ट में अगर ये हमारा डिमांड जोन एक्टिवेट रहता है और ये डिमांड जोन से हमारा अगर कोई पुल बैक हमको देखने मिलता है तो आप चाहे तो इसको थोड़ा सा और, अ, लेवल ले सकते हैं, अ, स्क्वीज़ कर सकते हैं ये डिमांड जोन को। तो अगेन यहाँ से जो हमारा लेवल है, ये जो मेरा, अ, मेजर अगर आप यहाँ पे देखूंगा तो एक, एक मार्केट में ड्रॉप आया था, फिर कुछ बेस कैंडल्स बनाया, फिर मार्केट में ड्रॉप आया। तो मैं ये जो लेवल्स है ये पुल बैक होने पे ये एज अ आप शॉर्ट लेवल ले सकते हैं, जिसको, अ, let me change to supply area, right. So next week के लिए आपके पास ये लेवल और ये लेवल होने वाला है, काफ़ी इंपॉर्टेंट। और डेफिनेटली कुछ पुल बैक हम देख सकते हैं, मंडे, अ, मार्केट में पुल बैक होगा। और ये पुल बैक कहाँ से टर्न होता है, किस तरीके से टर्न होता है, वो आपको डे टू डे आपको वॉच करने की ज़रूरत है, राइट। तो ये बात हो गई निफ्टी और बैंक निफ्टी की। मैंने एक और, अ, स्टॉक लॉन्ग किया है मंडे को, वो है मारुति सुजुकी का, ठीक है। तो अगेन मारुति सुजुकी का अगर मैं, अ, आपको बड़े टाइम फ्रेम में I show you the weekly chart also, ठीक है। तो वीकली चार्ट में सबसे पहले let me hide all this, ठीक है। तो वीकली चार्ट में अगर आप एक सिंपल सा ट्रेंड लाइन भी ड्रॉ करते हैं इसमें, तो आपको समझ में आएगा ये जो मेरा एक, एक, एक मेजर लेवल था जहाँ से प्राइस एक तरीके से डाउन ट्रेंड में चल रहा था, राइट। आप देख सकते हैं मार्केट यहाँ से फॉल आया, फिर एक आया, फिर एक मार्केट ने नया, अ, लो बनाया। तो ये मेरा एक तरीके से मेजर डाउन ट्रेंड में मार्केट चल रहा था, जिसका अगर, अगर लोअर चैनल की बात करूँ तो ये लोअर चैनल मेरा यहाँ कहीं पे सपोर्ट दे रहा था। तो काफ़ी, अ, एक तरीके से बोलना चाहिए पुश हो, पुश करने के बाद एक जो बुल्स हैं वो ये ट्रेंड लाइन को ब्रेक करके market again some kind of you can say pull back और ये लेवल के ऊपर मार्केट ने एक, एक दो चार हफ्ते इस लेवल के ऊपर क्लोज किया था, राइट। और ये हफ्ते भी अगर हम लोग देखें तो ये लेवल टच किया, जो हो सकता है फ्राइडे का, थर्सडे का मार्केट टच किया, बट फ्राइडे में हमने एक पुल बैक देखा है। तो वीकली चार्ट में एक this is kind of a very good pull back. So हम थोड़ा सा यहाँ पे रिसेंटली uh, जो हमारा लो है that is six to seven zero, वो एक आपको एक काफ़ी अच्छा सपोर्ट uh, दे सकता है। तो ये आपका हो गया सिंपल सा एक काफ़ी अच्छा सपोर्ट एरिया, राइट। सो जिसमें हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि अगेन मार्केट अगर इस लेवल के आसपास अगर क्रॉस कर, क्रॉस करे, सॉरी, सो हम uh, देख सकते हैं कि ये एरिया के बाद आपका कोई major demand supply area market में एग्जिस्ट नहीं है। तो सेवेंटी सेवन हंड्रेड और सेवेंटी फोर हंड्रेड के ऊपर हम लोग अगेन ये हाई भी देख सकते हैं, कोई बड़ी चीज़ नहीं है, ठीक है। It's, it's because it's levels हमारे इतने हाई आ रहे हैं because we are looking for a weekly chart, right. Again if you see this we daily chart, let me remove all the drawings, okay. So again अगर हम लोग डेली चार्ट में की भी बात करें तो यहाँ पे आप देखेंगे कि मार्केट ने अगेन एक बुलिश पैटर्न क्रिएट किया, जैसा कि हमने निफ्टी में भी देखा, बैंक निफ्टी में भी देखा, बहुत सारे एन नंबर्स ऑफ स्टॉक्स हैं uh, जिसने इस तरीके से फॉर्मेशन क्रिएट किया और जो कि काफ़ी एक मेजर साइन है पुल बैक का, ठीक है। तो आ, देखते हैं कोई और दो तीन हमको अगर स्टॉक्स दिखें इस तरीके का पुल बैक को, तो सिंपल सा अगर हम देख सकते हैं जो हमारा लो था, अगेन लो है हमारा सिक्स टू सेवन ज़ीरो का, तो वो एक मेजर आपका एरिया होने वाला है, की लेवल एरिया होने वाला है सपोर्ट का। और अगेन हम यहाँ पे पुल बैक देख सकते हैं। तो आपका एक नेक्स्ट जो आ, सिंपल सा टारगेट हो सकता है वो six six five, six zero के आसपास का एक लेवल हो सकता है। और आ, अगर सब चीज़ें सही चली तो आप अगेन सात हज़ार के लेवल्स भी कमिंग वीक्स में देख सकते हैं, ठीक है। तो it's, it's totally depend on the price action and real time tracking also, क्योंकि हम लोग वीकली वीकली रिव्यू कर रहे हैं तो पॉसिबल नहीं हो पा रहा है कि डेली uh, हम लोग चार्ट पोस्ट करें या डेली रहें। सो, इसलिए मैं चाहता हूँ आप लोग ट्विटर में मुझे फॉलो करें और जो भी मेरे अपडेट्स रहते हैं मैं टाइम टू टाइम अपडेट करता रहता हूँ और ट्राई करता हूँ कि जितने ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग को नॉलेज पॉइंट दे सकूँ। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहे हैं और आपको डेफिनेटली कुछ हेल्प मिल रही है तो प्लीज़ ये शेयर, ये वीडियो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, लाइक करें, ताकि हमको भी एक मोटिवेशन मिलता रहे और हम आने वाले टाइम्स में आपके लिए इस तरीके से सिंपल प्राइस एक्शन बेस्ड वीडियोस लाते रहें। Thank you so much, good night, good bye.